कि नमस्कार मौसम स्टेशन में आपका स्वागत है इस समय मौसम की दुनिया में क्या हो रहा है भारत के किन-ekन इलाकों में बारिस हो रही है कहां कहां बिजली या हम कह सकते हैं सही सूष ना पहुंच सके तो आईए सुरू करते हैं कि मौसम की दुनिया में क्या चल रहा है तो यहां पर हम सुरूआत करेंगे इस समय सैटलाइट क्या कह रहा है तो आईए देखते हैं सैटलाइट इमिजरी क्या कह रही है तो यहां पर लेटिस्ट सैटल का मुकुठ है यह हम कह सकते हैं बारत का मुकुठ है जम्मू कश्मीर और लगडादग दोनों जगहों पर एकड़ना साफ यह रहीं वहां पर भी आस्मान साफ है और यहां हम कह सकते हैं हिम आच्छादित या हिमाले के जो बर्फ से लगदत पहाड हैं वो साफ साफ देखे जा सकते हैं ऐसा लग रहा है, जैसे बीच बीच में जो, जो इलाक्छा काला काला सा दिख रहा है, वह वहां की वैलीज हैं, और वाइट जो दिख रहा है, वहां के पहाड है, यह देखे इसका मतलब हुआ जम्मू कस्मीर और लगदाख में मौसम प्राया साफ है, अक्दम साफ है, और हिमाचल की बात करें तो हिमाचल में भी कई जगहों पर हम कह सकते हैं आस्मान आम तोर पर साफ है चलिए हम आगे चलते हैं दिल्ली में धूप खिली हुई है पर्शी मुत्तर प्रदेश में भी यहीं हाल है और अभी की बात करें तो राजस्थान में भी यहीं स्कृति बनी ह हुई है मद्धिपर्देश को देखिए तो मद्धिपर्देश में हम कह성만 है कि बड़े वहाद बोपाल और आसपास के लाके में बादनों की हुए चैल कडमी है और साथशाथ प्र्यागराज के ऊपर भी बादल आ रहे है और जा रहे हैं तो पूरवी मद् 드ड़ेश के अच्छी खासी एक्टिविटी है मुंबई की बात करें तो मुंबई जो है मानसून एकदम वहाँ पर अपने कदम रख चुका है कई इलाकों में बारिस कर रहा है उपर की बात करें तो उपर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जबर्दस तरीके से यहां पर क्लाउड अगर हम करनाटक की बात करें तो करनाटक में भी बादलों की आगजा ही है और केरल में थोड़ा सा बारिस कम हुई है यहां थोड़ा सा एक्टिविटी कम हो रही है चलिए अब हम बात करते हैं एक ऐसे इलाके की जिस पर सब की नजर है यहां पर अगर हम पूर्वत्तर भा मिटर के उचाई वाले बादल भी यहां पर देखे जा सकते हैं साथी साथ सुन्दरवन इलाके की बात करें पस्य मंगाल में तो वहां पर इस समय बादलों की आवाजाही शुरू हुई है और धीरे धीरे यह जो जमावडा है यह बढ़ता चला जाएगा यानि यह क्लाउड और ज्यादा बढ़ेंगे एक और चीज जो यहां पर हो रही है इस मैप में जो नजर आ रही है उसको भी हम आपको दिखाएंगे यह देखे अन्नमान निकोबार के आसपास जबर्दस तरीके से बादल उमल घुमल रहे हैं यह देखे और यह बादल क्या बता रहे हैं कि य जहार, जहारखंड और पूरी उत्तर प्रदेश में दस्तक दे देगा तो यह तमाम इलाके हम कह सकते हैं कि अब मानसून का थिएटर बनने जा रहे हैं लेकिन अभी की बात करें तो मौसम विभाग का कहना है कि अगले 24 से 48 घंटे खास तोर पर पूर्वत्तर भारत के रह रहे कर बादल उमड घुमड रहे हैं लगातार हम कह सकते हैं साउथ वेश्टरली विंड्स वहां पर पहुंच रही हैं और चाहें मेगाले हो असम हो त्रिपुरा हो मिजोरम हो मडिपुर नागा लैंड अरुनाचल प्रदेश सिक्किम सब जगे पर हम कह सकते हैं बाद क्या होने जा रहा है जिस कम दबाओ छेतर की हम बात कर रहे हैं उसकी वज़े से मांसून किस तरीके से आगे बढ़ेगा उसके बारे में हम आपको बताते हैं तो आईए शुरू करते हैं νयूमेरिकल मॉड़ल से यहां पर आप functional में आप आज की इस्तती देख सकते हैं कि कि तरीके से पूरोत्तर भारत में जबर्दस तरीके की अक्टिविटी बनी हुई है और मौसम विभाग का कहना है कि कई जगहों पर अच्छी बारिश देखी जाएगी अगर हम वेस्टरन घाट पर देखें तो यहां मानसून आगे बढ़ चुका है कई जगहों पर अपने कदम रखने जा रहा है मद्ध भारत में लगातार रह रहकर एक्टिविटी बनी हुई है यह आज की बात है और अगर हम कल की इस्तिती देखें तो कल की इस्तिती भी कमोबेस ऐसी ही है और यह जो बारिश का थियेटर है यह हम कह सकते हैं पूरवी मद्ध प्रदेश और साती और इसके अलावा जारखंड उसके अलावा की बात करें तो हम कह सकते हैं पूरवी यूपी और विहार के कई इलाकों में बारिश बढ़ जाएगी यह आठ तारीक की बात है पुरोत्तर भारत में जमा जम बारिश का सिलसला बना रहेगा और वेश्टरन घाट पर हम खास त इलाकों में साथी साथ हम कह सकते हैं कि वेश्टरन घाट पर और कुंकन गोवा और गुजरात महराष्ट का जितना भी कोश्टल बेल्ट है खासता और मुंबई में भी जमा जम बारिश का सिलसला रहेगा तो यह सारी चीजें यहां नजर आ रहे हैं अब यहां से शूरू हो जाएगी विहार के तमाम इलाकों में यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक्टिविटी बढ़ रही है चलिए हम इसके आगे की बात करते हैं तो यहां पर हम दस तारीक की इस्तिफि दिखा रहे हैं कि किस तरीके से यह कम दबाओ का छेतर आगे का है उत्तरप्रदेश का वहां पर बारिश की एक्टिविटी बढ़ गई उडिसा में जमा जम बारिश का सिलसिला सुरू होगा साथिसा चतीस गड़ में यह नौ तारीक की बात है और यह दस तारीक को अगर आप देखेंगे दस और ग्यारा को यह जो कम दबाव का छेत रहे में और आगे बढ़ेगा दस और ग्यारा को और यहां पर आप देख सकते हैं वडिशा के तमाम इलाकों में जमा जम बारिश चुछतीस गड़ में जमा जम बारिश का सिलसिला सुरू हो जाएगा साथिशा दूसरी तरफ देखें अरब सागर की मांसून की दिसा है या मांस पर अगर हम देखें बिहार उत्तरप्रदेश के साथ सा दिल्ली हर्याना और हम कह सकते हैं उत्तरा खंड यहां पर मांसून पहुंश जाएगा ऐसा दिख रहा है ऐसा नजर आ रहा है तो यह पासिबिल्टी बन रही है कि इस बार हो सकता है कि मांसून 12 जून के आसपासी दस् पर तो यह स्थिति हम कह सकते हैं लगातार मजबूत होती है यह देखें यह तेरा तारीक के स्थिति दिखा रहा है और एक ऐसी वेव बन रही है जिसमें दिल्ली राजस्थान मद्यप्रदेश इन सारी जगहों पर मांसून समय से पहले दस्तक दे देगा ऐसा लग रहा है और जो नुमेरिकल माडल है वो यहीं दिखा रहे हैं यहां देखें चौदा तारीक को हम कह सकते हैं दिल्ली राजस्थान में भी मांसून पहुंच रहा है और यह स्लो मूविंग सिस्टम है जिसकी वजह से यह एक बड़े इलाके में बारिश देगा तो यह चौदा तारी को मांसून की हवाएं पहुंच जाएंगी तो यह एक बड़ा डिवलप्मेंट होगा और उस समय यानि 15 तारीक के आसपास यहां पर एक विस्टर डिस्टरबेंस भी है जिसका इंटरेक्शन होने की संभावना भी यह नुमेरिकल मॉडल जता रहा है और यहां देखें किस तरीके से यानि 15 और 16 तारीक को बिहार और आसपास के इलाकों में जमा जम बारिस उत्तर प्रदेश में जमा जम बारिस और एक बड़े इलाके में हम कह सकते हैं वेस्टर अंगार्ट में भी जबर्दस तरीके से जो बादलों की आवाजा ही बनेगी तो यह मॉडल जो कह र जारखंड बिहार होते हुए उत्तर प्रदेश में दाखिल हो जाएंगी और जो यह मॉडल दिखा रहा है उसके हिसाप से लग रहा है कि इस बार दिल्ली और आसपास के इलाकों में मानसून समय से पहले दस्तक दे देगा लेकिन यह हम कह सकते हैं मौसम का मॉडल है इसमें अभी बदलाओ भी हो सकते हैं तो क्या चेंजेज होंगे वो तो देखने वाली बात होगी लेकिन यह इस तरीके की इंडिकेशन पूरी तरीके से नजर आ रहे हैं कि दस तारीक के बाद जब मानसून सक्री होगा या मजबूत होगा तो एक बड़े इलाके में बारिश सकता है दिल्ली मानसून पहुंच सकता है समय से पहले तो देखते रहे हैं मौसम इस्टेशन फिर मिलेंगे दोबारा